Hello everyone, welcome back to my channel. My name is Soni and welcome to Soni makeover. तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाली हूँ Armpit की Waxing कैसे की जाती है। तो देखिए इनकी जो हेयर ग्रोथ है वो बहुत ज़्यादा हो रखी है, दो से तीन मंथ की हेयर ग्रोथ है और क्लाइंट की एज है ट्वेंटी सेवन ईयर्स ओल्ड। तो सबसे पहले हमने क्या करना है, पाउडर की एप्लीकेशन करनी है क्योंकि स्वेटिंग बहुत होती है हमारे क्लाइंट को। तो हमने स्वेट को जो है ड्राई करने के लिए पाउडर लगा के इसे थोड़ी देर के लिए छोड़ दिया था। Then उसके बाद जब हमारी स्किन पूरी तरीके से ड्राई हो जाएगी तब हम इस पर Wax की एप्लीकेशन करेंगे। तो Wax के लिए हमने लिया है ये स्टेला का हल्दी क्रीम Wax, जो कि बहुत ही बेस्ट है सर्दियों के लिए और जिनकी हेयर ग्रोथ बहुत ज़्यादा कड़क है उनके लिए भी। तो देखिए अभी हमें क्या करना है, हेयर की ग्रोथ के हिसाब से लगाना है। तो देखिए इनकी जो हेयर ग्रोथ है वो काफ़ी डायरेक्शन में है। तो सबसे पहले हमारी जितनी हेयर ग्रोथ ऊपर की साइड में है उतनी साइड में हमने ऊपर की साइड में Wax की एप्लीकेशन कर लेनी है। उसके बाद आपको स्ट्रिप चिपकाना है। स्ट्रिप को अच्छे से चिपका के अपोजिट डायरेक्शन में पुल करना है। अब देखिए स्ट्रिप को हमने ज़्यादा रब नहीं करना है, ऐसे एक हाथ से स्ट्रिप को पकड़ना है और टैप टैप करके चिपकाना है, उसके बाद खींच देना है। तो देखिए वन एप्लीकेशन में सारे हेयर जो है वो निकल जा रहे हैं। बस आपको क्या करना है, हेयर की डायरेक्शन के हिसाब से Wax की एप्लीकेशन करनी है, अपोजिट डायरेक्शन में पुल करना है। पुल करते टाइम ध्यान रहे कि आपकी स्किन एकदम स्ट्रेच होनी चाहिए। अब देखिए थोड़ी सी जो हेयर ग्रोथ है ये साइड की तरफ गई हुई है, देखिए तो हम ऐसे साइड की तरफ Wax की एप्लीकेशन करेंगे। और जब भी हम ऐसे हेयर घने हेयर में Wax लगाते हैं तो थोड़ी सी थिक एप्लीकेशन लगानी है, इससे आपके हेयर छूटेंगे नहीं एक भी। देखिए अपोजिट डायरेक्शन में पुल करते टाइम आपको जो स्किन है काफ़ी अच्छे से स्ट्रेच करना है। देखिए एक बार में सारे हेयर जो है स्ट्रिप में आ चुके हैं, एक भी बाल छूटे नहीं हैं। देख सकते हैं कितने कड़क हेयर हैं और एक ही एप्लीकेशन में निकल गए हैं। बस ध्यान रहे आपका प्रोसेस राइट होना चाहिए Waxing का और स्पीड भी होनी चाहिए। आप जब Wax लगा रहे हैं तो उसके तुरंत बाद आपको स्ट्रिप चिपका के उसे पुल करना है, क्योंकि क्लाइंट के स्किन में मॉइस्चर आ जाएगा और मॉइस्चर वाली स्किन में Wax बराबर नहीं हो पाती है, बाल छूट जाते हैं। तो देखिए कितने इजी तरीके से हमारी Armpit की Waxing एक पूरी हो चुकी है। देखिए एक हाथ से स्ट्रेच किया है मैंने स्किन को। उसके बाद देखिए थोड़े हेयर छूट गए थे क्योंकि इनकी डायरेक्शन उल्टी साइड में थी, तो हमने वही स्ट्रिप को चिपका के पुल कर देना है।
देखिए हमारा सारा हेयर जो है वो आ गया है स्ट्रिप में। उसके बाद हमें क्लीन कर देना है एक्सेस जो Wax लगी हुई है उसे। उसके बाद देख सकते हैं कितना क्लीन दिखाई दे रहा है। अब हम दूसरी Armpit की Waxing करेंगे। देखिए यहाँ पे भी इनकी जो डायरेक्शन है ये थ्री डी डायरेक्शन है। साइड से ऊपर की साइड गई हुई है, नीचे से नीचे की साइड में और बीच से क्लाइंट के राइट साइड में गई हुई है, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। तो हमें उसी के हिसाब से Wax की एप्लीकेशन भी करनी है। सबसे पहले पाउडर लगाएंगे। आपके पास जो भी पाउडर है वो लगा सकते हैं। Waxing के लिए कोई अलग से पाउडर नहीं आता है, तो हमने ये पॉन्ड्स का पाउडर लगाया है। उसके बाद हमें हेयर की डायरेक्शन के हिसाब से थोड़ी सी थिक लेयर में Wax की एप्लीकेशन करेंगे। तो अब देखिए हम लगा रहे हैं। आप जब भी hard hairs में Wax करते हैं तो Wax थोड़ा सा थिक लेयर में ही लगाना है, बालों को Wax से ढक देना है। उसके बाद स्ट्रिप चिपकाना है। स्किन को स्ट्रेच करना ना भूलें। अगर स्किन आपकी एकदम स्ट्रेच नहीं होगी तो हेयर जो है वो छूट सकते हैं। अब निकल गए हैं। उसके बाद देखिए अब थोड़ी सी प्रॉब्लम आएगी Wax लगाने में। तो देखिए सबसे पहले हमने नीचे की साइड में लगा लेना है। उसके बाद देखिए साइड से हमने यहाँ पे Wax की डायरेक्शन को चेंज कर देना है। आप चाहे तो एक बार पूरी Wax लगा ले डायरेक्शन के हिसाब से और स्ट्रिप को उसी डायरेक्शन में पुल करें जिस डायरेक्शन में आपके नीचे के हेयर हैं। तो देखिए अभी हमने यहाँ पे साइड से खींचा है स्ट्रिप को। देखिए सारे के सारे हेयर स्ट्रिप में आ चुके हैं। अब रीचेक करेंगे, एक दो बाल ज़रूर छूटेंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ की डायरेक्शन अलग साइड में थी, नीचे से ऊपर की साइड में तिरछे में। उसके बाद हमें उसी बालों को फॉलो करना है उसी डायरेक्शन में। देखिए सारे हेयर ईज़िली अब निकल गए हैं। अब हम इसे गीले स्पॉन्ज की हेल्प से क्लीन करेंगे। उसके बाद आफ्टर Waxing जेल लगाएंगे, क्योंकि इससे क्या होता है, ये एंटीसेप्टिक का काम करता है और स्किन में जो जलन होती है, छोटे-छोटे दाने निकलने वाले होते हैं या किसी भी प्रकार के इन्फेक्शन से ये रोकता है और स्किन में एकदम कूलिंग इफेक्ट देता है। तो देखिए हमारा Wax जो है कम्प्लीटली डन हो चुका है और आपको सारे हेयर्स दिखा देते हैं कि इतने सारे हेयर्स देखिए निकल गए हैं। तो चलिए अब मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।